कि संकर जी के मंदर जाते रहो, भगवान शिव को एक लोटा जल चड़ाते रहो, संकर भगवान को एक चावल का दाना चड़ाते रहो, शिव के मंदर में एक बेल पत्र चड़ाते रहो, बेल पत्र ना मिले तो संकर जी की उठा कर धोकर फिर चड़ा दो, पानी ना मिले तो चंकर के दरवाजे पर जाकर थोड़ा सा मुस्कुरा दो, भगवान शिव को लगेगा, रोज आती है, और मुस्कुरा के जाती है, पार्वती जी कहेगी, मुस्कुरा इसलिए रही है, कि दो बार तो तशुकती भरत कर लिए, रोज सुम बार का भरत करती है, इसके बाद भी दुख नहीं कट रहा, तो तुम्हें चिडा कर जा रही है, चंकर जी कहेंगे, अर इसका दुख नहीं काना पड़ेगा, मुस्कुरा उसके दरवाजे पर जा, उसे कहो तो दिल की बार, इस शरीर को लोग कहते है, आपके गुरु जी ने कहा, कि भगवान से कुछ नहीं मां उसके पास चले जाओ, दिल से, यह आत्मा, यह शरीर, यह सोने की रखम है, इस शरीर को भगवान तक लेकर जाओ, दुख जब आता है, तबी रखम दुकान पर जाती है, तो यह शरीर भी जाना चाहिए तनमात्मा के दौार, अब बहुत गंदा हो गया, बहुत तकलीप मे कहां जाओं, सारी दुनिया में बटक कर देख लिया मैंने, कोई कहता यह करो, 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 जब देखो जब यूटूब खोलो, फेस्बुक खोलो, तो कही ना कहीं का महराज मिल जागा, बताता हुआ यह कर लो, और उससे पहर करांगी कि मैं तेरे भरोसे पर भूले ना थे दया तर्मा में तेरे भरोसे हूँ उसके बरोसे पर रहो उसके सहरे पर रहो उसके आनंद में रहो मत बटको यहाँ वहाँ सारी दुनिया में भटक कर देख लेना अंत में कुछ नहीं अंत बिंदू वही है उसके सिवाए कुछ नहीं है और जीते भी शिव के बन जाओत मरने के बाद भी शिव के ही होना है अंत समय के बाद में प्राण छूटने के बाद सब आग लगा के चले जाएंगे भगवान विश्णु बेकुंट में रहेंगे ब्रह्मा ब्रह्म लोक मे रहेंगे सारे देव ता अपनी अपनी जगा पर रहेंगे पर समसान में जवाग लगा के जाएंगे तब वोई नहीं रहेगा एक देव अधिदेव महा देव रहेगा तुम हड्डियां अगनी के कारण चटर-चटर कर रही होगी तो महादेव पूछेंगे क्यों री कमला तेरी हड़ी तो बहुत तूट रही रहे है कमला के नहीं गईना संकर के मंदिर इसलिए अब चटर-चटर करके तूट रही महादेव यह जाती ना तो नहीं तूटी यह निशे का बहुत चटर-चटर कर जिन्दा हो तब तक मोबाइल पे डीपी बदलते रहो मरने के बाद तो एक फोटो फिक्स लगा रहेगा फिर डीपी बदल ही नहीं पाओ मरने के बाद डीपी बदल रही है गया अरे बोले तो सरी एक जैसा फोटो इत्ता बड़ा फ्रेम में माला पोड़ी और खीर चिपकी हुई और तुम पल्लू लेके मुस्कुराते हो इससे ज्यादा कूछ जीवन जिन्दा हो तब तक डीपी बदलते रहो मरने के बाद तो एक फोटो डीपी पर फिक्स हो जाएगा और वो भी छोड़ा चुरी लगाएंगे तो लगाएंगे नी तो कौन लगा रहा तुमारा फोटो इतिसान से जीओ मारा चुरा मारा चुरा मरने के बाद इत्ते बैठे हो तुम में से कौन है जो सराथ में अपने डीपी पर अपने दादा पर दादा का फोटो लगा दिया जब उनका नहीं लगाया तुमने तो तुमारी उलाद तुमारा लगाएंगे अरी जी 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 जाने दोरी राजस्थान वाली ओ कोई नहीं जिन्दगी है अलमस्त होकर जीओ रोके नहीं खुश होकर जीओ इतनी प्रसनता का जीवन जीना के दुख है और बहुत चेहरे पर इसमाइल है तो लोग भी परिवार वाले भी कहेंगे कित्ती दुखी थी कित्ता कर जाहे कित्ती तकलीप में है तो भी कित्ती मुस्कुरा रही है पूरे परिवार वालों को तुम्हें देखके टेंसन हो जाएगा कित्ता दुख होने के बाद यह स्कूर रही है उनकी रोटीनी भाई कि उनको आदा खाके छोड़ देंगे कि यह मुस्कुरा क्यों रही है कारण क्या है इसके मुस्कुराने का इतना कर जाने के कि कॉलया अवाज नहीं ए यह ला कि वहला। अधले थे मुरापनरों मस्ती इन है क्लेज इसको कीषग्षदend तानके है जापने इसका कि कॉन क्या करा है कॉन क्या बोल रहा है को बोले तो इुन थैनान तो बोले आएकल खुल सм shipping भी बोले वाओ आलने दो तुम्हजन घन तुम स्री शिवाए बस सास को एसी देखके दो चार बार बोलेगी कुछ जादू कर रही है तो वो बोले कि जादू कर रही है पता नहीं मुझे तो नहीं मालूँ पर इस मंतर में जादू हो सकता है तभी तो महाराज व्यास्ट्रीट से बोले और लोग लाफों के संख्या में वाई रफेज़ू पसंदे रहें इस मंतर में कुछ तो होगा यह निशित है जबो श्री नमस्तूभ्यम् यह जिपनीवार निकलता है से महाकुराण में अभी कुछ समय पहले एक लाप नहीं पहले इंद ओर नहीं बहुत आपयक्शन लिया ये कोई मंत्र है क्शा आदा है जब लोगों ने इस मंत्र का प्रयोगता इसको क्यों पाजा जब लोगों ने इसको जब जनवानस में भेज दिया कि यह तो फालतुका है यह तो हो नहीं नूची यह यह तो यह तो लोगों ले और उसका चेहरा भी देख लो तो इब मनुष्य का सब कारे सफल हो जाता है तो फिर बोलने में अपना क्या जाता है प्रिंसे बोलो श्री शिवाए नमस्तु कि अ कि इस नहीं कि अ लोगों का काम है भर्माना लोगों का काम है भटकाना पर्शु महापुरान करती आपको भटक ना नहीं आपको श्रन हागती ले स्वर्णा कपि लिखी बिभीशन लंका में रहते थे के कैई के करें अध्या में रहती थी को के का अध्या में रहने के बाद भी नहीं शुदरी है और विवीशन लंका में रहने के बाद भी नहीं दिगड़े कारण भीतर का जो संस्कार होता है ना इसको कोई मिटा नहीं सकता विवीशन के भीतर ऐसा संस्कार था कि विवीशन उससे डोला नहीं और केकई के भीतर जिदपन था तो उसको कोई डोला आज हिंदू सनातन धर्म के जितने तेवार आते हैं हिंदू सनातन धर्म की होली आई तो लोगों ने कहा पानी बचाओ रंग मत लगाओ दिवाली आई वंपटा के मत फोड़ो प्रदुशन आएगा नौरात्रे आए गर्वा मत खोई खेलो ये हो जाएगा वो हो जाएगा ज कितने सनातन धर्म के तेवारत हैं उसमें कहीं ना तरही हम उसको रोकने का प्रयास करते हैं वेल्कि प्रयास मन के कंट्रोल पर होना चाहिए जब पिवीश्न लंका में इंहीं बी içi आवद में फूदर स़खी हमारा मन का कंट्रोल होना चाहिए हम जाए गर्वा खिलने स बिगड़ सकता के वड़में सुदर सकती हमारा मिन का बेंना चाहिए बढ़ने अपरबेजा उनने इस तो यह एमेरे माता-पिता ने भेजा है तोड़ेना बस इतना इसमर्ण होना चाहिए बाकी का तेहवार वोई भी हो सनातन धर्म का उसे गिल से मनाना चाहिए जितनी उमंगता से मना सकते उतनी उमंगता से मना प्रिसन चित्ता में मनाईए अपने जीवन को आनंद में जीओ बड़ी मुश्किल से नर्तन मिला है ये लोटाने के तागिल नहीं है 83,9999 जनम फालतु के मिलते हैं उसके बाद मनुश्का जनम है 84,00,000 हुआ इतने जनम निकल गए इस से पहले बोले जरा 83,999999 जनम कभी मच्छर बने थे कभी जुआ कभी खटमर कभी जिंगूर कभी कीडा कभी जल्चर कभी थल्चर ना जाने किते किते जनम 83,999999 जनम तो यह जीव जन्तु के मिले थे आखरी का जनम है 84,00,000 जनम कौन सा अरे बोले जम के मनुश्य का और 84,00,000 जनम और इसके बाद भी कोई गारेंटीनी दी जीजी कि अपन बापिस मनुश्य बन जाएंगे बापिस मनुश्य बने ये कोई भरोसा नहीं अगर दूसरे का पैसा खा कर मर गए तो अगला जनम भैस का मिलेगा और भैस का जनम मिलेगा और जिसका पैसा खा कर मरे उसी के घर में दूद देना पड़ेगा और वो नोच नोच के निकालेंगे हैं खूब रोगी तुम भी कि हमने कौन सा पाप किया था जो सेट जी किया सारा दूद देना पड़ रहा है तो दूसरी भैस समझाए कि तुमारे महले की पड़ोसन अरी अपन इसका खाके मर गए थे इसलिए निचोड निचोड के देद जब तकर जा पूरानी हो जाए खूब जूड बोलेंगे आप शब्द बोलेंगे तो आगला जनम मेंड़क का मिलेगा जितन संड बोलेंगे तो हम तुम तो मेंड़क बन जाएंगे तुम मेंड़की बन जाओगे एक जनम 83 लाग 9999 के बाद जो मिला है यह मनुष्य का सरी बड़ा विचित रहे अंतिम बिंदु ए आखरी और इसमें इतना हमें फालतु के परपंज में निपना घर में रओ परिवार में रओ कितना भी जगडा हो कभी लड़कर अपने माई के नीजाना कभी लड़कर मज जा इनकी छाती पे मुंगा लो पर मज जा नी जोंग जा प्रफिता जाता नीज जाता लड़ाई जगडा हो उत्ती जोड़दार रोटी में घड़कर खाऊ तक लड़ने के लिए नर्जी भी तो तुम तचा था था और दूसर दिन तयारो के फिर बड़कर जला पर नीजाओंगी माई के तो नीजाओंगी जा पेले का जमाना था क लड़के माई के चले जाते हैं नीजाओं में तो जा स्योरवाला माराज ने मना कड़ा साला सर्जी में बोला था नीजाओंगी वह कितता ही कि में तरह समान रख दूँ पेप करके छोड़ियाओं नीजाओंगी जा और अगर भाहार छोड़ भी दे तो सांग को जब गाए अपने घर जाए तो उसकी फूस पकड़ के अंदर चली जा और वो बोले क्यों आई कि नमें तो आई नहीं दी भैसली आई कि मैं थोड़ना रहो प्रीम वश्रों नियम ले लेना कि अब अपना 83 लाग 999999 जन्म के बाद यह मनुष्य की देह मिली है रोकर नहीं नहीं दिमारी आई है रोग आया है तकलीफ आई है थोड़ा कर्जा हो गया है तेंशन आ गया है कोई बात नहीं हर बात में एक बात को याद रखना कि मेरा देव दिदिव महाद्यों मेरे साथ है सब चिंता वो मिटा देगा मेरा बालाजी सरकार बुठा है सब टेंशन मल आमान देती है अपमान मेरा देव देता है इसलिए देता है कि वह अपनी ओर उसको मोड लेता थोड़ा-थोड़ा कोई टभी आडा-ड़ा बोल दे तो गुर्सा नहीं हो न बहुत सोचना कि भगवान ने अपनी ओर खीचा अपनी ओर किया जाने वो साधरन नहीं ने रिटना हा कि बना हे ना रिटन बना हा भगवान वहने से जब दिल से हरदय से चित से हम भगवान को कुछ करें भगवान वहनुता हुआ श्कार करता है एक प्रसंग बड़ा सुन्दर श्यु महापुराण में आता है कि मता अंजना गोतम बाबा और मतंग बाबा के कहने पर अराधना करकर जब शिव रूपी पुत्र को ही प्राप्त कर सकती है वो भगवान के बजन में भगवान की बक्ती में वो बल है कि हम भी परमात्मा से परमात्मा को ही प्राप्त कर सकते यह नहीं है कि परमात्मा हमसे दूर है हमारे भीतर जो है वो आत्मा है विश्वास के बल पर हम जिसको प्रगट कर लें परमत्मा सारी समस्या का हल एक लोटा जल बस जैसे पार्वती महिया ने भगवान संकर से प्रिश्ण जिया कि शिवजी हे उगरदानी हे बागंबर धारण करने वाले मुझे आपसे किवल एक प्रिश्ण करना है कि मर्तिव लोक में भजन करने का कोई एक निशित समय रखना चाहिए या नए कई लोग करते हैं हम सुवेरे नो बजे पूजन करने बैठते हैं हमारा निया में नो बजे से दस बजे तक मैं पूजन करती हूँ मैं साड़े आठ बजे शिवजी के मंदिर जाती हूँ मैं इतनी बजे भगवान के मंदिर पहुचती हूँ मैं इतनी बजे भगवान का ये कारिकारती हूँ समय से नहीं है दो बेहने थी घर में चक्की नहीं थी जब घर में चक्की नहीं तो दोनों बेनों ने विचार करा कि फिर ये गेहूं को कहां ले जाकर पीस है किसी पडोसी की यहां गेन पर पडोसी की यहां जाकर दोनों बेने गेहूं पीसने लगी एक बहन उसमें से गेहूं का दाना उठाती है, खाती है, फीस्ती रहती है दूसरी देख रही है, पहली उठाती जाए, खाती जाए, फीस्ती जाए किसी किया आदत रहती है, कि वो गेहूं या बाजरा या जाओं कुछ भी फीस्ते फीस्ते अब एक बेहम तो मुह में डालती जाए, खाती जाए, अर्थीस ती जाए दूसरी मना कर रही है, क्यों पागल जैसे काम कर रही है, जब आटा पिस जाएगा, यहूं काटा हो जाएगा, तब घर पर चलके रोटी बना के खाएगा, अभी तुम मुह में डाल रही है, अच्छी बात सुने न, क्या कर रही है यह बर-बर-बर-बर-बर-बर-बर, एक ए दाने को उठाकर मुने डालती जा रही है समझाज़ा अब जिस गाउं में ये दोनो बेने रहती दोनो ग्यहुं पीस रही थी आठा बना लिया एक खाती रही पीस्ती रही दोसरी उसको समझाती रही उसी गाउं में कबिर दाजी रहती और उसी गाउं में जब कविर्दाजी रहते तो ये दोनों बेने जब आटा लेकर चली और चलते इन दोनों बेनों का पाउं फिसल गया और फिसला और पूरा आटा कीचड में चला अब आटा कीचड में गया कविर्दाजी ने महीं खड़े होकर बोल दिया आटो पडो कीच में कचूना आयो हात पीसत पीसत चवायो सोई निभायो साथ अब कविर्दाजी लिख रहा है कि आटो पडो कीच में और कचूना आयो हात और पीसत पीसत जो चवायो वैदियो साथ शुमाहपुराणवी यही कर रही है कि भगवान के लिए हलक से समय निकानने की जुरुत नहीं है अपनी चलती हुई जिन्दगी में चलती हुई चक्की में चलते हुए समय में भगवान के नाम का दाना मुख में डालते चलो तब जीवन निकल जाएगा यह जीवन कब खब जा कोई भरोसा है क्या और कई लोग इंतजार में वेठे है अभी तो बच्चपन है जवानी आएगी जब भजन करेंगे अभी जवानी है अधेडी आंदो जब भजन करेंगे अभी अधेडी है गुड़ापा आंदो जब भजन करेंगे जीमन का मेरण को मैलूं है कि तुम्हें इत्य سाल मिमरोगे कोई जीमन Ao काल करेशू आजकर आज करेशू अब खलमें परल्ये हो जाएगा हरी जपेगा यह जीमन का कोई भरोसा मीन कोई ठीका ननी कब क्या हो पर है तुम्हारी भरोसा जड़ी है तुम भरोसे के बल पर जी रहे हो तो यह निश्चित है कि शुब तुम्हें साथ एक पत्र आया दे कि पत्र बहुत सारे बनवारी लल जी सें सिकर से हूं गुरु जी आपके बताएं नुस्तार सावन की शिवरात्री कहीं बेटे हैं बनवारी लल जी सें कहीं बेटे हो तो हाते लगे हो जहां कहीं भी बेटे हो आथ ही लगे हो आपके बताएं नुस्तार सावन की शिवरात्री पिछले सान मेरी बेटी ने पूजा की और अविश्यक किया चौदा साल उसकी शादी को हो गए थे संतान नहीं थी गुरुदेव चौदा साल के बाद मई के महिने में दो हजार बाविस को मेरी बेटी के धर संतान हुए है ना बावा को भूख लगने आया है यह शिव है एक पत्रोर देख लेए हुए सुनीता सेनी सुनीता जी सेनी अलवर से आई है पहीं बेटी हों तहती लए यह आपी है दोनों हाती लगने दोशरी शिवाए नमस्तु जी बाबा छे महिने से किटनी और लीवर की बिमारी थी जैकुर का इलाज चल रहा था लेकिन प्रखीना बढ़ते ही आ रहा था पिडेनी लीवर दोनों डेमेज हो गया दक्तरों ने कहा कि डाइलेसिस आ सकता है क्रिटिना बढ़ते ही चले जा रहा था थम नहीं रहा था गुर्देव बहुत दुखी हो चुके थे खून भी 5-6 यूनिट रह गया था मुझे बहुत चक्कर आते थे शुगर बीपी थे मुझे मेरी मम्मी और मेरे परोसन ने अंटी ने बताया कि भोले बाबा पर जल चड़ाना शुमहा पुरान की कथा टीवी पर आती है दिल से सुनना मैंने जल चड़ाना चालू करा उन्होंने का बेलपत्री चड़ा कर ला हम मेरी किडनी और लीवर कँंक। काम करना चालू कर दिया है और किडनी लीवर जो डेमेश था वह भी बाबा की खुरुको NICK श्री शिवाये नमस्तो अध्यम बाबा की खुटा शंबोगा दीपी का शर्मा रतंगड चुरूस हैं कई बेथी हो तो हाति लाइन जाती हैं दोनों हाति लाइन देखवाद श्री शिवाये नमस्तो अध्यम भजन की लाइन बहुत संदा लिखिए दीपीका जी आपने करना में तेरे वरोस हूं मैं बाबा की उधारता का क्या बखान करूं पुरुदेव बाबा मेरे बेटे गोरव महरिशी ने बेंक की नोकरी के लिए खूब प्रयत्म किया जितनी बार एक्जाम देता नहीं निकल पाता बहुत समय हो गया गुरुदेव एक्जाम दे दे कर नहीं लगेगी जो लोग पैसा दे हो सकता उनका लगता हो पर बाबा एक बार शुमहा पुरान की कथा श्रमन करी बाबा ने आपकी कथा के माध्यम से पश्युकत की ब्रत किया और शंकर भगवान की एसी कृपा हुई कि मेरे बेटे को जब अगली बार एक्जाम देने के प्रणाम करने के लिए बहुत बधाई बहन आपको श्री शिवाये नमस्तु भ्याम गुरुदेव गायों को लंपी रोग गरसीत काये हैं जिनको मेरे परिवार द्वारा शिवजी पर चड़ाई हुए जल को पिलाने से गाय रोग मुक्त हो गई है गुरुदेव हमारे यह कि गाय भी हमने शंकर जी पर चड़ा हुआ जलो बेल पत्र खिलाया तो अराम लगना प्रादम हुआ है ये शिव प्रणाम करती हूं हर हार बैठी है वहम बैठी है श्री शिवाये